हेलो दस्तो मैं हुरी श्रफ चार्जी और आज की इस वीडियो में हम देखने वाले बोट एडोप 281 प्रो टी डाबलो एस के बारे में तो वीडियो का पूरा देखिए अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर करना चाल पर नहीं है तो सब्सक्राइब करके बेल एकाउन में अगर तो दोस्तों दिस दा पाकेजिंग तो आप देख पारेंगे पूरा एक सील्ड पाकेज आता है तो सील्ड को निकाल लेते उसके बाद बॉक्स को देखेंगे उसके बाद खोलेंगे तो चलिए सील्ड निकाल लेते हैं हम यह बाहर का जो एक सील्ड है ओके तो पहले हम थोड़ा सा पाकेज देख लेते हैं तो आप देख सकते हैं बोर्ट का लोगो है मूव लाइक प्रो तो यह ब्लू कलर मैंने वडर किया थो तो आप देख से ब्लू कलर का स्टिकर है बोर्ट इमर्सिव साउंड एर्डोप्स 281 प्रो अगर आप इंट्रेस्टेट ऐसे खरीते में दोस्तो तो प्रोड़क्ट प्रोड़क्ट लिंक आपको डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा इस तरफ ल वाटर रेसिस्टेंट ब्लूटूथ वर्शन 5.1 स्मूर्ड टच कंट्रोल और वाइस असिस्टेंट का भी सपोर्ट है तो इधर सील है दोस्तो मैं सील को इस तरफ दोनों पीचे नीचे के तरफ मतलब इधर दो सील है मैं उसको कट कर लेता हूं ओके तो बस ऐसे नीचे कट करके इसको पुल करना पड़ता है तो ऐसे करके पुल कीजिए और यह ओके पहले मुझे थोड़ा सा कंट्रूशन हो रहा थे एक खुलता कैसे है बट फिर मैंने देखा कि इधर एक पुल टाब है तो बस सील को कट कीजिए फिर ऐसे आपको निर्वाना एडॉप स्टुरेट 281 प्रो फिर इधर से और एक पुल आउट टाब है ओके तो कुछ ऐसा रहेगा दोनो येर बड्स इधर है और इस इस दा केस को निकाल लेता हूं मैं साइड में रखते है केस को मतलब यह प्लास्टिक भी निकाली लेते है पहले अगे तो इस इस हाओ दे केस लुक्स थोड़ा डीटेल में देखेंगे पहले और क्या है बॉक्स में वह देख लेते हैं तो इस आप दे येर बड्स पुछ ऐसे दिखने में रहेगा ओके दोनों को मैंने ऐसे निकाल लिया है तो इस आप येर बड्स किक इसको अबे साइड में रख लेते हैं और क्या है बॉक्स में में हमको और एक मतलब इसमें cables and extra earbuds आता है वो भी निकाल के आपको दिखा देता हूना है so this is the type C cable type C cable कुछ ऐसा रहेगा इंसाइड आप देख पा रहांगे earbuds भी है plus कुछ और booklets भी इसमें मिलता है booklets देख लेते हैं so this is the user manual very important फिर और कुछ information है read before use one year का warranty and FAQ card भी मिल जाता है हम main चीज देखते हैं जो है user manual user manual आपको दिखा दिता हूं मैं so this is the user manual पीछे भी दिखा दिता हूं and specifications भी देख लेते हैं so these are the specifications आप चाहे तो pause करके पढ़ सकते हैं बस यह पूरा unboxing हो गया अभी देखते है case and earbuds आपको close-up में दिखा देता हूं this is how the case looks very compact actually picture में ज्यादा बड़ा लग रहा था अंदर ऐसा है dual tone type and color रखते हूं मैं okay this one also okay तो आप देख सकते इदर charge हो रहा है तो दो LED glow कर रहा है red color का and bus इदर भी LED है दो जल रहा है आप देख सकते हैं चार्जिंग के लिए पीछे type-c cable and this is the reset button दोस्ता unboxing हो गया अभी हम देखेंगे first time setup and video अभी तक अच्छा लग रहा है तेक लाइक जरूर कर देना चाल पर नहीं तो subscribe करके bell icon पर दबा दीजिए मुझे Instagram पर follow किजिए at the rate RC media house let's continue तो अभी हम first time setup करते है तो basically दोनों earbuds को case से निकालना है तो दोनों को निकाल लीजिए and अपने phone का Bluetooth on कर लेते हम इदर तो आप देख पा रहेंगे already इदर पेरिंग मोड में चला गया है अब देख रहें इदर पेरिंग मोड चल रहा है तो इदर सच करते है available devices में अल्रेड़ी दिखा रहा है बोर्ट एड़ोप्स 281 प्रो तो उसमें क्लिक करेंगे ऐसे क्लिक करेंगे पैर आ जाएगा तो AAC का भी support है तो okay कर दीजिए 90 बैटरिया है अभी खोल के भी देख लेते हैं यह पूरा settings है और इसमें AAC भी on कर लेते हैं ठीक है हो गया setup very simple देखते हैं first time experience review कैसा रहा तो first start करेंगे दोस्तों design से design दिखाते तो it's very compact और दिखने में बहुत premium है आपको color options भी मिल जाएगा दोस्तों different color option plus आप देखेंगे थोड़ा dual type or dual tone type design है दिखने में in-ear style है and apple airport style very similar अंदर भी आपको matte finish मिल जाएगा आपको पहन के भी दिखा देता हूं कैसे रहेगा दिखने में so this one is actually comfort की बात करो दोस्तों आप देखेंगे this part is little bit on the bigger side जो यह area है तो first time जब आप पहनेंगे तब आपको थोड़ा सा लग सकता है कि थोड़ा बड़ा तो नहीं है but थोड़ा देर पहनने के बाद आप used to हो जाते हैं आप देखें ऐसा कुछ पहनने पर लगेगा दिखने में and fitting के बात करूं तो एकदम टाइट है दोस्तों खाली शुरू में थोड़ा सा लग सकता है कि थोड़ा बड़ा है क्या but थोड़ा देर पहनी उसके बाद आप used to हो जाएंगे तो comfort by squibation मुझे लगा नहीं sound की बात करते है all right तो इसमें 6 mm का drivers मिलता है दोस्तों and first impressions मुझे wise and treble थोड़ा सा priority में लगा bass भी अच्छा था बट मुझे थोड़ा सा जादा मतलब wise and treble जादा सुना ही दे रहा था overall इसमें AAC and SBC mode दोनों का support है AAC की बात करूं तो yes clarity was good clear sound आ रहा था SBC mode में मुझे actually थोड़ा सा bass जादा मिल रहा था but overall मुझे overall जो sound clarity है वो AAC में better लगा bass की बात करूं दोस्तों तो अगर आप equalizer भी मैंने try किया जाके कि क्या हम manually बढ़ा सकते है क्या bass जादा तो equalizer में बढ़ा के देखा और I would say जो default setting है दोस्तों वही सबसे best है अब customize करेंगे तो वह अच्छा effect नहीं आ रहा था जितना by default जो tuning है उसमें सबसे best मुझे लगा overall I would say good voice and treble and bass is also on the good side but priority दिया है voice and treble को mic की बात करते है all right mic and call quality कैसा रहा तो overall इसमें actually ENX technology करकर company ने दिया है and मैंने call करके देखा एकदम clear था दोस्तों कोई भी issue नहीं लगा आपको भी सुना दूंगा mic का sample ताकि आपको भी idea मिल जाए कैसा आपको call quality मिलेगा Hello दोस्तों यह जो audio आप सुन रहे है इस via the mic of the boat AirDogs 281 Pro बते ही आपको कैसा लग रहा है audio and अगर अभी तक वीडियो अच्छा लग रहा है तो एक like जरूर कर देना चाल पर नहीं है तो subscribe करके bell icon भी दबा ही दीजी बाई-बाई next हम बात करते है latency की gamers जो है gaming के लिए इसको use करना चाहते हैं उनको कैसा रहेगा यह TWS so I would say मैं casual type gamer हूँ and मुझे थोड़ा सा lag लगा दोस्तों comparatively थोड़ा slight lag लग रहा था तो अगर आप जादा gaming करते हैं तो मुझे लगता है आपको इसमें lag तो लगेगा so that was about slightly मुझे lag तो definitely लगा बैटरी की बात करें तो इसमें आपको 25 hours of playback time both with case मिल जाएगा and अगर आप single charge use करेंगे तो around six and a half hours battery की मतलब case की बात करें तो इसमें आपको 420 mh का capacity मिल जाता है and 40 mm capacity है earbuds का ठीक है fast charging का भी support है मतलब 5 minutes charge करेंगे तो up to 60 minutes तक चल जाएगा and overall full charging में around 40 minutes claim करती है company बड़ आप एक्सपेक कर सकते है around one hour में तो full हो ही जाएगा plus type c charging में मिल जाता है which is good अभी कुछ extra features के बात करते है number one इसमें special thing आता है reset button ठीक है instant reset button by chance अगर full reset करना साथ तो easily कर पाएंगे इसमें touch controls मिल जाएगा touch controls was very good एक बार से ही proper काम कर रहा था मुझे बार बार क्लिक करने का कोई ज़रूरत नहीं है एक और चीज जो मैंने notice किया कि आप देखेंगे पूरा surface flat है पूरा flat है तो very easy to control थोड़ा round होने से कभी कभी मुश्किल हो सकता है बट since this is fully flat आप easily जैसी हाथ रखेंगे पूरे area बड़ा है तो आप प्रॉपरली touch controls उस कर पाएंगे IPX5 water resistant भी मिल जाएगा Bluetooth 5.1 का feature मिलता है Bluetooth 5.1 तो transmission range भी अच्छा रहेगा connectivity will be good finally voice assistant की बात करें तो उसका भी support है दोनो Google and ios sorry Siri का भी support है so वह भी चल जाएगा no issues there pricing की बात करें तो यह शुरू में one triple nine का मिल रहा है but i think so थोड़ा सा प्राइस वेरी हो सकता है 2000-2500 तक भी जा सकता है but overall मैं अपना conclusion बता तो first looks very nice looking दोस्तो जो earbuds है that also looks very premium plus KSP dual tone के वज़े से थोड़ा अलग दिखने में है sound quality की बात करें तो more on the balance side मुझे लगा with good enough bass but slightly on the balance side mic भी अच्छा था तो call के लिए अच्छा रहेगा Bluetooth 5.1 का support which is good क्योंकि बोट का दूसरा में 5.1 का support नहीं मिलता है so this is a TWS which comes with the 5.1 support Bluetooth 5.1 तो अगर आप interested है तो इसको खरीदने में तो link आपको description and commentation मिल जाएगा वीडियो थोड़ा सा भी यूसफुल लगा तो एक लाइक जरूर कर देना चाल पर नहीं है तो subscribe करके bell icon पर दबादीजिए मुझे Instagram पर follow कीजिए अधर रेट RC media house आज के लाइतना था दोस्तों फिर से अगले वीडियो मिलेंगे तब तक के लिए बाइबाइबाइब स्टेसे तो दोस्तों unboxing हो गया हम तो दोस्तों unboxing हो गया